दोस्तों नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Gurujiofficial और इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं उच्च माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा में उम्मीदवारों की फिर से समस्याएं आ रही हैं। तो इसमें जो एक न्यूज़ निकल के आ रही है उस पर हम बात करेंगे। तो देख लेते हैं कि क्या पूरी न्यूज़ निकल के आ रही है। तो दोस्तों अगर हम बात करें तो राजस्थान में जो है न्यूज़ निकल के आ रही है कि डिवीज़न की कोई शर्त नहीं है, लेकिन यहाँ पर मध्य प्रदेश में डिवीज़न की शर्त रखी गई है। कई उम्मीदवार यहाँ पर कह रहे हैं कि राजस्थान सरकार ने भी समान वर्ग के लिए शिक्षकों की भर्ती के लिए 16 अप्रैल को विज्ञापन जारी किया है। वहाँ पर यह भर्ती लोक सेवा आयोग के माध्यम से कराई जा रही है क्योंकि यह पद राजपत्रित वर्ग में आते हैं। इसके बाद भी वहाँ शैक्षणिक अर्हता में पीजी के साथ बीएड को मान्य किया गया है। पीजी में डिवीज़न या न्यूनतम अंक की शर्त लागू नहीं की गई है। तो देख सकते हैं आप, ये बहुत लोगों की समस्या निकल के आ रही है। तो यहाँ पर हम लोग और देख लेते हैं कि क्या पूरी न्यूज़ है। देखिए यहाँ पर मैं आपको बात करूँ तो किसी किसी विश्वविद्यालय में 46% पर सेकंड डिवीज़न बन जाती है, तो कहीं कहीं 47% पर थर्ड डिवीज़न बन रही है। तो आवेदक इससे परेशान हैं और वो कह रहे हैं कि रूल बुक में जो है परसेंटेज का कोई जिक्र नहीं है, इससे भी वो यहाँ पर परेशान हो गए हैं। तो हम देख लेते हैं कि क्या पूरी न्यूज़ है। ये देख सकते हैं आप, रूल बुक में न्यूनतम प्रतिशत का जिक्र नहीं होने से असमंजस। ठीक है, तो यहाँ पर मैं आपको बताऊँ कि एक उम्मीदवार हैं विनोद किरार, उनका कहना है कि उन्होंने जबलपुर के रानी दुर्गावती विश्वविद्यालय से हिंदी साहित्य में 47.50 अंक के साथ थर्ड डिवीज़न प्राप्त हुआ है। वहीं भोपाल के एमएलबी कॉलेज से एमएससी करने वाली छात्रा विनीता चौहान को 46.20% अंक के साथ सेकंड डिवीज़न प्राप्त है। ऐसे में अधिक अंक प्राप्त होने पर भी वह पात्रता परीक्षा में शामिल नहीं हो पा रहा। तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं कि पूरी न्यूज़ क्या निकल के आ रही है। तो न्यूज़ पूरी ये है कि स्कूल शिक्षा विभाग और जनजातीय कार्य विकास विभाग के अंतर्गत उच्च माध्यमिक शिक्षक संवर्ग के लिए जो भर्ती होना है, इसके लिए पीईबी पात्रता परीक्षा 2018 आयोजित कर रहा है। इसमें आवेदन जमा करने की जो अंतिम तिथि है वो 20 अक्टूबर है। इन दोनों डिपार्टमेंट ने शैक्षणिक योग्यता के तहत उम्मीदवार के पोस्ट ग्रेजुएशन में न्यूनतम अंक की शर्त को लेकर विवाद खड़ा हो रहा है। अब दोनों विभागों के लिए नियम एक समान कर दिए गए हैं। इसके बाद भी विवाद खत्म नहीं हो रहा है क्योंकि किसी विश्वविद्यालय में 47% पर थर्ड डिवीज़न और किसी में 46% पर भी सेकंड डिवीज़न माना जा रहा है। ऐसे में आवेदक परेशान हैं। पीजी में सेकंड डिवीज़न और बीएड होने पर उम्मीदवार पात्रता परीक्षा में शामिल होने की शर्त रखी है, लेकिन रूल बुक में न्यूनतम प्रतिशत का जिक्र नहीं किया गया है। तो ये पूरी यहाँ पर न्यूज़ निकल के आ रही है। देखिए पीईबी के अनुसार अब जनजातीय कार्य विकास विभाग के लिए आयोजित पात्रता परीक्षा पर भी स्कूल शिक्षा विभाग के नियम लागू होंगे, लेकिन इसके बाद भी विवाद खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। उम्मीदवारों का कहना है कि पीईबी की रूल बुक में पात्रता परीक्षा में शामिल होने के लिए पोस्ट ग्रेजुएशन में सेकंड डिवीज़न के साथ पास होना जरूरी है, लेकिन कई विश्वविद्यालयों में सेकंड डिवीज़न के लिए अलग अलग मापदंड हैं। इसके कारण यह स्थिति बन रही है।
ऐसे उम्मीदवार जिन्हें प्रतिशत में कम प्राप्त होने के बाद संबंधित विश्वविद्यालय में सेकंड डिवीज़न में उत्तीर्ण घोषित किया है तो उन्हें इस शर्त का लाभ मिल रहा है। वहीं ऐसे उम्मीदवार जिन्हें अधिक अंक मिलने के बाद भी थर्ड डिवीज़न में उत्तीर्ण किया गया है, उन्हें पात्रता परीक्षा में शामिल होने का मौका नहीं मिल पा रहा है। इस बात को लेकर उम्मीदवार स्कूल शिक्षा विभाग, जनजातीय कार्य विकास विभाग समेत राजभवन आदि में अपनी आपत्ति दर्ज करा रहे हैं और करा चुके हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर एक और बात जो निकल के आ रही है वो ये है कि अध्यादेश भी अलग अलग हैं, यानी कि हर विश्वविद्यालय के अपने अपने अध्यादेश होते हैं। वहीं प्रोफेशनल कोर्स में जो है प्रोफेशनल अलग अलग होते हैं। प्रोफेशनल कोर्स की अगर हम बात करें तो अलग अलग मापदंड होते हैं वहाँ पर। इस बात को लेकर भी उम्मीदवार परेशान है क्यों, क्योंकि वहीं ये जो भर्ती होना है ये ओपन होना है, यानी कि अन्य राज्यों के विश्वविद्यालयों के पास आउट उम्मीदवार भी इसमें शामिल हो रहे हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर प्रोफेसर ए के एस भदौरिया, परीक्षा नियंत्रक पी बी, इन्होंने क्या कहा है? उन्होंने कहा है कि दोनों विभागों की पात्रता परीक्षा एक ही होनी है, इसलिए पात्रता नियम भी एक समान लागू होंगे। जनजातीय कार्य विकास विभाग पर भी स्कूल शिक्षा विभाग के नियम लागू करने के करने किए जाएंगे, इसलिए न्यूनतम अंक को लेकर अब कोई विवाद नहीं है। हम संबंधित विभागों से के नियम के अनुसार ही परीक्षा आयोजित करते हैं। तो दोस्तों, एक बड़ा अपडेट निकल के आ रहा है ये शिक्षक भर्ती से संबंधित, और आगे देखते हैं कि इसमें अब आगे क्या कोई परिवर्तन होने वाला है, अगर होता है तो क्या परिवर्तन होता है। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।